नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से एड़ा MC के ओजिके में दोस्तों राजस्तान CET यानि राजस्तान समान पातरता परिक्सा कॉमन इलिजिबिटी टेस्ट की त्यारी करने या फिर ICOAT LDC के अगर आप कर रहे हैं तो यह कलास अंसकरती के टॉप 20 महत्पुन परसन आपके लिए महत्पुन साबित होने वाले हैं तो वीडियो के अंदर तक बने रहेगा दोस्तों इसमें हम जो कि हमारे रोजना 20 परिक्साम में महत्पुन साबित होने चली बिना देरे के शुरू करते हैं परसन के और आते हैं हमारे समय को वैर्थ किये बिना चली तो परसन हमारे पहला परसन आपके सामने मुसीबान आनने की चटरी कहां इस्ती थे important person दोस्तों बताए इसका सही उत्तर क्या होगा मुसी 12 आने की चत्री कहां पर है ये दोस्तों कहां पर अलवर में कहां पर है दोस्तों अलवर में अविकल्प इस परसन का यहां पर सही उत्तर है और ये 80 कंबो की चत्री है कितने दोस्तों असी खंबो की चत्री है और इसका निर्माण दोस्तों 1815 में बक्तावर सिंग के पुत्र विजे सिंग ने दोस्तों इसका निर्माण करा वैता मुसी मारानी की चत्री का निर्माण कहां पर है यह दोस्तों अलवर में कहां पर है अलवर में कई बार परसन पूछा गया है दोस्तों कहां पर है मुसी बारान की चत्री अलवर में अविकल्प यहां पर सही उत्तर है और दोस्तों ये परसन राजस्तान की RSM SSB बोर्ड जो अधिनस्त बोर्ड है आपके विभीन परिक्सा आयोजित करवाता है तो उन परिक्साओं में पुछे गई ये परसन है आपके लिए महत पुर्ण जरूर साबित होंगे चली दूसरा परसन है आपके सामने जैपूर चितरकला सहली का स्वनकाल किस सासा के काल को माना जाता है तो जैपूर चितरकला सहली का स्वनकाल किस सासा के काल को माना जाता है तो किस सासा के काल को माना जाता है दोस्तों जैपूर चितरकला सहली का स्वनकाल ये माना जाता है दोस्तों स्वाई परताप सिंग के काल को कौन से किसके काल को स्वाई परताप सिंग के काल को दर विकल यहां पर सही उत्तर है और ध्यान रखेगा इनके जो जैपुर चितर सहली के चितर कार है साही ब्राम है एक तो इनके बारे में भी कई वार परसन पूचा जाता है कि साही बराम का समध किस चितर सहली से, एके दोस्तों साली गराम को भी ध्यान रखेगा, एके दोस्तों आपके लाल चंद कौन है, लाल चंद तो इसका भी नाम ध्यान रखेगा, साही बराम, साली गराम और लाल चंद, तो काली भाई राजस्तान के किस आंदोलन से संब्दित है तो काली भाई का संब्द दोस्तों राजस्तान के किस आंदोलन से है तो ध्यान रखेगा अच्छा परसन है ये भी दोस्तों तो काली भाई का संब्द है दोस्तों रास्तापाल आंदोलन से किस है दोस्तों रास्तापाल गठना हुई ती, जिसमें काली बाई दोस्तों सहीद हुई थी और रास्ता पाल से, रास्ता पाल आंदोलन तो क्या, रास्ता पाल से संबन्धित है ये, द्यान रखेगा, सर विकल्प इस पर्षन का सही उत्तर है चलिए, आते हैं, चार नमर क्यों, चार नमर है, गुर्जर राजदानी मंडोर से मेरता इस्तानांत्रित की तो गुर्जर परतियार वंस के कौन से सासक ने अपनी राजदानी मंडोर से मेरता इस्तापित की तो ये भी अच्छा परसन है दोस्तों तो नागबट ने किसने है दोस्तों इनमें से नागबट ने और नागबट पर्थम ने अपनी राजदानी मंडोर से कहां पर इस्तापित कर दी थी मेरता तो सर विकल्प होगा इस परसन का सही उत्तर चलिए तो अगला परसन है दोस्तों आपके सामने दोहरी रक्सा प्रसवीर के साक्सी राजस्तान की किस सब्याता से प्राप्त हो हैं तो दोहरी रक्सा प्रसवीर या विर दीवार के साक्सी दोस्तों राजस्तान की कौन से सब्याता से प्राप्त हो हैं ये प्राप्त हो हैं दोस्तों राजस्तान की काली बंगा सब्याता से कौन से सब्याता से काली बंगा सब्याता से तो सर विकल्प इस परसन का सही उत्तर और ध्यान रखेगा यह दोस्तों काली बंगा सब्याता एक सहरी या फिर नगरिय सब्याता थी कैसी सब्याता थी सहरी या फिर नगरिय सब्याता और एक चीज और ध्यान रखेगा यहां से साथ अगनी वेदी काएं कितनी साथ अगनी वेदी काएं भी काली बंगा सब्याता से पराप्त हुई इसकी खोज की बात करें खोज के बारे में भी कई बार परसन पूछा गया है खोज अमलानंद घोस दोरा किसके दोरा अमलानंद घोस दोरा ध्यान रखेगा तो सर्व विकल्फ होगा यहां पर सही उत्तर ध्यान रखेगा नगरी यहां फिर सहरी सब्याताती काली बंगा इस तीज़ को ध्यान रखेगा चलिए गगर नदिय के इनारे थी इसको भी ध्यान रखेगा तोड़ा च्छेन नमर परसन है आपके सामने आमेर राजा बिहारी मलकी पुत्री का विवा अकबर के साथ कहा हुआ तो आमेर राजा बिहारी मलकी पुत्री का विवा अकबर के साथ दोस्तों कहां पर हुआ था उम्दा परसने दोस्तों सांबर में कहां पर हुआ था सांबर में सांबर कहां पर है जैपूर में दोस्तों सर्विकल्प यहां पर सही उत्तर है और ध्यान रखेगा बिहारी मल्की पुत्री दोस्तों जिने जोदा बाई जोदा बाई या फिर हरका बाई मरियम उजमानी मरियम उजमानी भी कहा और इनका विवाद दोस्तों जो डेट है इनकी एनवर्सी के डेट की बात करें तो 6 जनवरी 6 जनवरी 1562 1562 में दोस्तों इनका विवाद हुआ था अकबर जोदा भाई या फिर अरका भाई का सव इकल्ब याँ पर सही उतर है काँ पर हुआ था सामबर में अच्छा परसन है दोस्तों ये भी चलिए आते हैं साथ नमबर की और साथ नमबर परसन है दोस्तों अलीबक्सी ख्याल राजस्तान के कौन से सेत्र में पड़ चली तो लोग नाटिये सहली है अलीबक्सी क्याल ये अलबक्स राजा के काल की है दोस्तों राजा अलबक्स के काल की और ध्यान रखेगा ये किस लोग नाटिये सहली की है अलवर की कौन से दोस्तों अलवर की सव विकल्प याँ पर सही उतर है अलवर के भी दोस्तों मुंडावर काप पर मुंडावर की तो सव विकल्प सही उत्तर होगा आते हैं अगले आठ नमबर की और आठ नमबर है राजस्तान में चुंदी तीर्थ इस्तित है तो राजस्तान में चुंदी तीर्थ कहाँ पर इस्तित है ये इस्तित है दोस्तों जेसल मेर में कहां पर इस्तित है जेसल मेर में अविकल यहां पर सही उत्तर है और ध्यान रखेगा कि यहां पर बादरपद सुकलपक्स की बादरपद की भी दोस्तों सुकलपक्स की चतुरती व पंचमी को यहां पर मेला भरता है कहां पर चुंदी तीर्थ पर कहां पर है यह जेसल मेर में उम्दा परसन है बेदी दोस्तों ध्यान रखेगा अच्छा परसन तो इस क्लास में हम ऐसा ही दोस्तों परसन पढ़ने वाले हैं जो परसन आपके लिए मैत्पूर्ण जरूर साबीत होंगे चलिए आते हैं अगले परसन के और अगला परसन है आपके सामने नौन नंबर परस अविकल्ब यहां पर सही उत्तर है, जसनाती संपर्दाय के जो, जो परवर्तक थे, वो कौन थे? जसनातजी, कौन थे दोस्तों? जसनातजी इनके बारे में भी थोड़ा ध्यान में रखेगा और इनके जो अनुयाई होते हैं, वो 36 नियमों का पालन करते हैं कितने नियमों का दोस्तों 36 नियमों का और विस्नोई संपर्दाई के तो आपको पता ही है कितने नियमों का करते हैं गुंतिस नियमों का और इनके जो विस्नोई संपर्दाई के परवतक थे वो कौन थे ? ज़्यान रखें इसके बारे में भी और ज्यान रखें, जशनाति संपड़ाई से समद्हाख दिते एक कित्रियासर, अन्हें का पर्मुख इस तरल है कतरियासर, जो की है, कहाँपर बिका नीर में, कहाँपर है दोस्तों बिका नीर में, और अग्नी नीर्तिया, कई बार पूछा गया है, कि अगनी निर्तिया का संब्द किस संपड़ाय से है, वह जशनाती संपड़ाय से, अविकल्प यहाँ पर सही उत्तर है, आते हैं, दस नंबर पर्षन की ओर, दस नंबर पर्षन है, राजस्तान में तेरापंद के परवतक रहे हैं, दोस्तों ये दये हैं दोस्तों बीखन जी कौन रहे हैं बीखन जी दविकल्प यहां पर सही उत्तर है और ध्यान रखेगा जो स्वेतांबर साका है जैनों की स्वेतांबर इसकी दोस्तों उप साका है कौन सी तेरा पंती कौन सी है तेरा पंती तो दविकल्प यहां पर सही उ उत्तर है चलिए आते हैं 11 नमर परसन के और अनमेल विवा और बाल विवा निसेद अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत में किस वर्स बनाया अच्छा परसन दोस्तों तो अनमेल विवा या फिर बाल विवा निसेद अधिनियम सबसे पहले दोस्तों अलवर रियासत ने बन नेक्स्ट है आपके सामने 12 नमबर दोस्तों, स्वामी दयानन सरस्वती द्वारा 1813 सी इस्वी में परोपकार्णी सभा की इस्थापना कहां की, बेदी अचा परसन दोस्तों, तो स्वामी दयानन सरस्वी द्वारा 1813 में परोपकार्णी सभा की इस्थापना की गी, तो ये भ होई दोस्तों उदेपूर में कहां पर होई उदेपूर में दविकल्प यहां पर सही उत्तर है चलिए नेक्स्ट क्योस्टन है आपके सामने तेरा नमर दोस्तों सुमेल का युद्ध लड़ा गया तो इसे कह सकते हैं सुमेल गिरी का युद्ध तो सुमेल गिरी का युद्ध 1544 सब में सलर परसनल लग रहा है लेकिन गड़बड कर सकता है क्योंकि संतों यहां पर सभी मैं से हमें लेकिन जो डेट है हो है दोस्तों यहां पर जन्वरी जन्वरी की भी कौन से ही 5 जन्वरी ध्यान रख्ये का 5 जन्वरी 1544 को ग्री सुमेल का युद सुमेल नाम अगिस्तान जो कि वर्तमान में दोस्तों पाली में कहा सकते हैं पाली में आता है दोस्तों और ये लड़ा गया दोस्तों जोदपुर के सासक मालदेव जोदपुर के सासक दोस्तों मालदेव और सेरसा सूरी के मद्ये दोस्तों ये युद लड़ा गया था और जो अ विकल्प है वो यहां पर सही उत्तर है और जैता और कुपा जो कि हमारे परसनल दोस्तों इजलास खास की इस्थापना की थी तो इजलास खास की इस्थापना ये दोस्तों किसके द्वारा की गई ये की गई दोस्तों सजन सिंग द्वारा महाराना सजन सिंग द्वारा इजलास खास की इस्थापना की गई थी सन को भी पोच सकते हैं सन कौन सा इसका गटन हुआ था और ये परसासनिक सुदार गटन था कैसा परसासनिक सुदार विबाग था जिसमें कोई परसासनिक संबंधी कारिये होते थे वो दोस्तों इजलास कास में होते थे सन पोचे 847 किसने की माराणा सजण सिंग्ग ने बविकल्प सही उतरे चलिए आते हैं 15 नमर के और 15 नमर है किस पर्जामंडल आंधोलन के तहाएत कर्ष्न दिवस मनए गया तो बेहड दियुमदा परसन है दोस्तों तो ध्यान रखिएगा एक नाम आता है दोस्तों कृष्ना कुमारी का संबंध है दोस्तों किसे मारवाड पढ़जा मंडल से और इसका गठन दोस्तों हुआ था 1934 में और कुमारी जो की दोस्तों इस मारवाड पढ़जा मंडल में दोस्तों एक नेतर तो करता के रूप में कारे कर रहे थी लेकिन दोस्तों इनका अपरण कर दिया गया इनका परण कर दिया गहता और इन्हें दोस्तों न्याय दिलाने के लिए इन्हें न्याय दिलाने के लिए दोस्तों कृष्णा दिवस मनाया गया और कृष्णा दिवस का जो संबंध है वो है दोस्तों मारवाड पढ़ जामडल से तो इसको ध्यान रखेगा बविकल्प है हम प्रमुक लोग इत है तो पटेलिया विच्या एंव लालर यह परमुक लोग इत किसके हैं दोस्तों आदी वास्यों के दो विकल्प यां पर सही उत्तर है। आते हैं अगले परस्टन के और अगला 17 नंबर गिदर्ड नर्तिय का सम्मद किस सेत्र से है तो गिदर्ड नर्तिय का सम्मद है दोस्तों किस सेत्र से से कावाटी से किस से है दोस्तों से कावाटी से और गिदर्ड नर्तिय एक परकार का व्यवसाइक नर्तिय है कैसा नर्तिय ह सव विकल्प सही उत्र चलिए अठारा नमबर परसन आपके सामने निम्न मैं से कौन सा ततवाद नहीं है कौन सा नहीं है दोस्तों रावनता तो है सुर मंडल भी है कामायचा भी है अब यहां पर सतारी देर का सतारा ध्यान रखेगा सतारा होना चाहिए अगर नाम देकर आपको लग रहा है कि तारा तार से ततवाद होगा तो यह ततवाद नहीं है सतारा ध्यान रखेगा ततवाद नहीं है यह सुसीर वाद है कैसा वाद्य यंत्र है सुसीर वाद्य यंत्र है सतारा तो दो विकल्प होगा यहां पर सही उत्तर आते हैं नेक्स्ट की और नेक्स्ट है आपके सामने मिनाकरी कला राजस्तान में सरोपर्थम किसके दोरा लए गई तो मिनाकरी की कला राजस्तान में सरोपर्थम किसके दोरा ले गई ये लागे ही दोस्तों मान सिंग पर्थम द्वारा किसके द्वारा मान सिंग पर्थम द्वारा बविकल्प यहां पर सही उत्तर है आसान है यह तो परसंद दोस्तों अगला 20 नमर दादू पंद का अधिकांस साहित है अधिकांस साहित है किस बोली में लिपी बद है तो दोस् उत्तर चलिए धन्यवाद दोस्तों ये ता अंतिम परसन आपके और 20 महत्पॉन परसन थी ये आपके होने वाली राजस्तान की CT या फिर आईकोड की LDC की परिक्सा में महत्पॉन साबित होंगे उमीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें सेर करें अपने दोस्तों के साथ और अभी तक सब्सक्राइब नहीं क्या है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर दें इसी परकार के वीडियो आपके लिए आते रहेंगे धन्यवाद मिलते हैं जल्दी नए वीडियो में नई क्लास में तब तक के लिए जेहिंद वंदे मात्रम